हेलो एस्पिरेंट्स, आप सभी ने अभी एक न्यूज अपने चारों तरफ देखी होगी जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है इंडिया के एक इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी के लिए और साथ ही हमारे new era of India, new justice के जो कॉन्सेप्ट्स है उसके लिए। हमने जब जब ऐसी परंपराओं को छोड़ा जो कि ब्रिटिशर्स, जो कि कॉलोनियल पीरियड की लेगेसी है, तब तक हमने, तब तब हमने अपनी इंडिपेंडेंट जो आइडेंटिटी है हमने उसको ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया। हाल ही में आपने देखा कि बेसिकली सुप्रीम कोर्ट के जो, अ, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनके द्वारा और उनकी पहल से जो जजों की एक लाइब्रेरी है उसमें एक नया एक जो, अ, अ, स्टैचू है वह लगाया गया, जो कि किसका है आप देखेंगे कि न्याय देवी की जो मूर्ति है, जो जस्टिस लेडी की मूर्ति है, तो एक ट्रेडिशनल मूर्ति है जिसे आप देखते हैं अपने कोर्ट में और बाकी इस तरह के इंस्टीट्यूशंस में कि एक हाथ में तराजू है, एक हाथ में तलवार है और आंखों पे पट्टी बंधी हुई है। ये एक ट्रेडिशनल मूर्ति है। लेकिन अब हमने जो रिप्लेस किया है, इसका जो अपडेट वर्जन आपको उस लाइब्रेरी में देखने को मिलता है, बेसिकली ये बताता है कि किस तरीके से हमने जो कॉलोनियल पीरियड की जो लेगेसी है हमने उससे मूव अवे किया, हमने उसको दूर किया और साथ ही हमने किस तरीके से new era of Indian justice को स्टार्ट किया, इसको लेके पहल की। तो यहां पर हम बात करने वाले हैं कि इसमें इंपॉर्टेंट जो चेंजेस है वह क्या किए गए। सबसे पहले देखो कि जो ट्रेडिशनल मूर्ति थी इसमें आप देखेंगे कि आंखों पे पट्टी बंधी हुई थी, इसलिए यह कहा जाता था कि जो कानून है वह अंधा है। लेकिन अब जो सीजेआई है उन्होंने ये कह दिया कि law is not blind and it see everyone equally. ये ब्लाइंड नहीं है और ये सभी को अब इक्वली समानता के साथ इक्विटेबल एक सोसाइटी को देखता है। तो पहले जो ब्लाइंड फोल्ड था, आंखों पे पट्टी बंधी थी, ये प्रतीक था इंपार्शियलिटी का, निष्पक्षता का, कि किसी के साथ कोई पक्षपात नहीं किया जाएगा, सभी के साथ न्याय जो है वह किया जाएगा, लेकिन सबूतों के आधार पर किया जाएगा। वही सेकंड आप देखेंगे कि इसमें एक हाथ में आपको तलवार दिखाई देती है और बेसिकली ये इस बात का प्रतीक है कि, अ, रूल्स को तो हम लागू करेंगे, रूल ऑफ लॉ को तो हम लागू करेंगे, चाहे वह अथॉरिटी से हो चाहे वह जबरदस्ती से हो, लेकिन कानून का जो शासन है वह होगा। तो फोर्सफुली हम इन-, अ, इन्फोर्स करेंगे, लेकिन हम इन्फोर्स करेंगे। अब देखो इन दोनों चीजों में क्या चेंजेस आए। पहला चीज जो ये आया कि मूर्ति का जो कलर है वो ब्लैक से व्हाइट हो गया, और इसके अलावा आप देखेंगे कि अब आंखों पे ब्लाइंड फोल्ड या पट्टी नहीं है, बल्कि आंखें खुली हुई है, जिसमें यह कहा गया कि इट्स सी एवरीवन इक्वली, तो justice will be more aware and equitable. ये प्रतीक इस बात का है कि बेसिकली, अ, अ, जो ट्रांसपेरेंसी है वो ज्यादा जरूरी है। तो ये पट्टी का खुल जाना ये किसका प्रतीक है? ये ट्रांसपेरेंसी का प्रतीक है, ये ट्रांसपेरेंसी का प्रतीक है। और इसके अलावा दूसरा जो इंपॉर्टेंट चेंज है, जो अगर मैं कहूं कि पर्सनली मुझे बहुत ज्यादा पसंद आएगा, क्योंकि मैं पॉलिटी में कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाती हूं, कि एक हाथ में अब तलवार की जगह कॉन्स्टिट्यूशन है, कि अब जो देश चलेगा वह कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग नहीं चलेगा, वो डेमोक्रेटिक तरीके से चलेगा, not force not authority but constitution के अकॉर्डिंगली हम रूल ऑफ लॉ को इंप्लीमेंट करेंगे। ये बात इसमें कही गई। तो अब कानून जो है वह अंधा नहीं है, ये देख सकता है, ये सभी को बराबरी से देख सकता है।
तो यहाँ पर जो हमारे चीफ जस्टिस है, इनकी बहुत अनोखी पहल रही और इनकी ही पहल पर जो डीवाई चंद्रचूड़ है, इन्हीं की पहल पर ये जो मूर्ति है वह जजों की लाइब्रेरी में बेसिकली लगाई गई है। और उन्होंने यही कहा कि अब हमने दो जो मुख्य बदलाव किए हैं, एक बार फिर से मैं आपको बता रही हूँ, इन्होंने कहा कि जो दो हमने इंपॉर्टेंट बदलाव किए कि पहली बात तो ये है कि अब न्याय की देवी की आँखों पे पट्टी नहीं बंधी है और दूसरी बात यह है कि हम संविधान के नियमों के हिसाब से चलेंगे, ना कि तलवार के बल पर। तो इसका बेसिकली सिग्निफिकेंस हम देखें, सबसे पहली बात है कि ये हमारी एक इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी को दिखाता है कि हमने किस तरीके से जो ब्रिटिशर्स के द्वारा चीजें अपनाई गई थी, जो ब्रिटिशर्स की लेगेसी थी, हम उस चीज से दूर हो रहे हैं, हम एक अपनी इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी, अपनी इंडिपेंडेंट जो पहचान है वह बना रहे हैं। तो आप देखेंगे कि जो ये नई वाली मूर्ति है बेसिकली, इसमें आप देखो कि जैसे कि आप पौराणिक कथाओं में देखते हैं कि जो देवियों का रूप होता है कि मुकुट लगा हुआ है, है ना, साज श्रृंगार किया हुआ है, उस तरह का आपको ये दिखाई देगा। और इसके अलावा आप देखेंगे कि ये basically new era of Indian justice को दिखाता है। और तीसरी बात यह है कि कॉलोनियल लेगेसी को हमने टाटा बाय बाय हम कर रहे हैं। तो ये जो छोटे छोटे से चेंजेस हम कहें, ये एक बहुत बड़ा इसका आ, आ, एक इम्पैक्ट होता है कि हम किस तरीके से इंडिया की इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी को तवज्जो दे रहे हैं, इंपॉर्टेंस दे रहे हैं और ब्रिटिशर्स के द्वारा जो चीजें अपनाई गई हैं हम उससे दूर हो रहे हैं। तो आपके इस बारे में क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही आपको जानकारी कैसी लगी हमें जरूर बताएँ। अच्छा, इसके कुछ और मायने हैं, जैसे कि अगर हम बात करें तलवार की, तो बेसिकली कहा जाता है कि ये जो तलवार है वह वॉयलेंस का प्रतीक था और जो कोर्ट जस्टिस डिलीवर कर रही थी वो उस अकॉर्डिंगली कर रही थी। लेकिन अब हमने जो कॉन्स्टिट्यूशन की बात कही है कि लेफ्ट हैंड में कॉन्स्टिट्यूशन है, तो ये दो बातों को दर्शाता है कि बेसिकली एक तो हम कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली चलेंगे, डेमोक्रेटिक तरीके से चलेंगे, डेमोक्रेसी में जो रूल्स बनाए गए हम उस अकॉर्डिंगली चलेंगे। और अगली बात यह है कि हमने ब्रिटिशर्स कॉलोनियल जो पीरियड की लेगेसी थी उसको हमने टाटा बाय बाय कहा। साथ ही देखो इसके पीछे एक और इंपॉर्टेंट रीजन है। आपको याद होगा कि जो पहले हम दंड संहिता कहते थे, अब हमने न्याय संहिता कह दिया। तो जब हमने दंड शब्द को, हमने सजा शब्द को बदल दिया न्याय से, बस ये भी ठीक वही बात थी कि बेसिकली कॉलोनियल एरा में जो क्रिमिनल लॉ थे लाइक इंडियन पेनल कोड, अब हमने उसको भारतीय न्याय संहिता से चेंज किया। तो ये सारे जो भी प्रयास किए जा रहे हैं वो सारे प्रयास हमारी एक इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी और हमारी जो सोच है, जो थॉट प्रोसेस है, उसको बेसिकली दिखाता है। साथ ही देखो हमने देखा कि रिप्रेजेंट इक्वलिटी है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए प्रीलिम्स और मेंस के लिए स्पेशली कि क्या अब हमने जिस इक्वालिटी की बात हम कर रहे हैं, क्या हमें सोसाइटी में वो इक्वालिटी देखने को अपने चारों तरफ मिलती है कि क्या वेल्थ, पावर और बाकी स्टेटस की इक्वालिटी लोगों के बीच में हो सकती है। तो ये यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चेंज है। साथ ही देखो कि इन्होंने ये कहा, जैसे कि हमने कहा कि जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, इन्होंने कहा कि चलो ठीक है, हमने ब्रिटिशर्स की जो लेगेसी है उसको ये चेंज करके कह दिया कि पहले कहा जाता था कि लॉ जो है वह ब्लाइंड है, केवल सबूतों के आधार पर चलता है, बट अब ये है कि लॉ जो है वह ब्लाइंड नहीं है और ये सभी को इक्वली देख सकता है, इक्विटेबल सोसाइटी की बात जो है वह कर सकता है। तो ये एक बहुत ही ज्यादा इसका एक इंपॉर्टेंट मैसेज था। एक और आपके लिए इंपॉर्टेंट कि आपको क्लासेस की इंफॉर्मेशन, नोट्स, पीडीएफ, इसके लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं at the rate Manju P W UPSC वाला ये टेलीग्राम चैनल। इसमें आपको मेरी आगे की जो अपकमिंग क्लासेस हैं उसके नोट्स, क्लासेस की जो वीडियो की लिंक है एंड बाकी इंफॉर्मेशन इस पे मिल जाती है। So thank you, thank you so much.